जय माता दी भक्तों, माता रानी की कृपा आप सभी पर सदा सर्वदा बनी रहे। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपको आषाढ़ मास के गुप्त नवरात्रि की पूजा विधि बताने वाले हैं। फ्रेंड्स, इन नवरात्रों में गुप्त रूप से पूजा की जाती है। साल में चार बारी नवरात्रि आते हैं, दो प्रकट नवरात्रि होते हैं जो कि बड़े धूमधाम से मनाए जाते हैं और दो नवरात्रि होते हैं गुप्त रूप से, और इनमें पूजा भी हमें गुप्त रूप से करनी होती है। तो आप ये निश्चित कर लें कि आपको ये पूजा कहाँ करनी है। अगर आप कोई विशेष मनोकामना की पूर्ति के लिए अलग से चौकी लगाना चाहते हैं तो फिर आप ऐसी जगह पर लगाएं जहां पर आने जाने वालों की नज़र ना पड़े, कोई भी आपकी पूजा में टोका टोकी ना करे, ठीक है। और आप ये पूजा अपने घर के मंदिर में भी कर सकते हैं। मैं हमेशा अपने घर के मंदिर में ही करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आप चाहें पूजा घर के मंदिर में करें या अलग से चौकी लगाएं, लाल रंग का कपड़ा बिछाएं चौकी पे और लाल रंग की चुनरी माता को आप ज़रूर से पहनाएं। तो फ्रेंड्स, अब हम आपको बता दें कि 6 जुलाई दिन पड़ रहा है शनिवार का। इस दिन से आषाढ़ मास के गुप्त नवरात्रि शुरू हो रहे हैं और जो कि 15 जुलाई को समाप्त होंगे। तो फ्रेंड्स, इस बार पूरे 9 दिनों की जगह पूरे 10 दिन के नवरात्रि हैं। लेकिन आपको हम बता दें कि माता की जो सवारी है वो अश्व है, ठीक है। और जब भी माता घोड़े पर सवार होके आती हैं तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं माना जाता है, किसी भी तरह का संकट आने के संकेत होते हैं। तो इन्हीं सब से बचने के लिए हमें माता की पूजा आराधना ज़रूर करनी चाहिए, जिससे हमारी मनोकामनाएं पूर्ण होने के साथ साथ हमारा घर परिवार उन जो अचानक आने वाले संकट है उनसे बचा रहे। तो ये है नवग्रह यंत्र। तो आप अगर आपके पास है तो आप ज़रूर से रखें। और तो फ्रेंड्स, जो सामाजिक नवरात्रि होते हैं, जो प्रकट नवरात्रि होते हैं, उनमें माता के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है। शैलपुत्री, ब्रह्मचारिणी, चंद्रघंटा, स्कंद माता, हम सभी उन नामों को जानते हैं। लेकिन जो गुप्त नवरात्रि होते हैं ना, इनमें माता की दस महाविद्याओं के रूप की पूजा होती है, जैसे कि माता काली, माता तारा, माता ललिता, माँ भुवनेश्वरी, माँ त्रिपुर भैरवी, माँ छिन्नमस्तिका, माँ धूमावती, माँ बगलामुखी, माँ मातंगी और माँ कमला। इन दस महाविद्याओं का पूजन किया जाता है। तो फ्रेंड्स, किसी भी तरह की सिद्धि को प्राप्त करने के लिए इन माताओं का पूजन होता है, लेकिन बिना गुरु के सानिध्य के हमें इन माताओं का पूजन नहीं करना चाहिए। हमें गृहस्थी जन को हमेशा माता के सौम्य रूपों की ही पूजा करनी है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे कर रहे हैं हम माता की जोत की तैयारी, जिसमें कि हमने लाल कलाबे की बाती बनाई है और प्लेट में हमने बनाया है रोली से अष्टदल कमल। माता की पूजा में कोई भी शुभ चिन्ह आप बना सकते हैं और लाल रंग का आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करें। तो हमने रुई की जगह यहाँ पे कलाबे की लंबी बाती बना ली है।
तो हम यहाँ पे देसी घी का दिया जला रहे हैं। आप चाहें तो तिल के तेल की जोत भी आप जला सकते हैं। और अगर आप व्रत रख रहे हैं नौ दिन का तो फिर आप घट स्थापना कर सकते हैं, ज्वारे बो सकते हैं और अखंड जोत भी आप जला सकते हैं। उसके बाद देखिए पुष्प में थोड़ा सा गंगा जल लेके हम सभी को शुद्ध कर लेंगे स्नान के भाव से। और सबसे पहले धूप दीप जलाएंगे, उसके बाद हम पूजा शुरू करेंगे। तो फ्रेंड्स, इन नवरात्रों में ना आप किसी भी प्रकार की मनोकामना पूर्ति के लिए कोई भी एक नियम ले सकते हैं, जैसे भी आपको सुविधा हो। और फ्रेंड्स, अगर आप अलग से चौकी लगा रहे हैं और गणेश जी की मूर्ति नहीं है आपके पास, तो आप सुपारी पर कलावा लपेट करके भी गणेश जी बना सकते हैं, उनका भी आप पूजन कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे हमने दीपक का पूजन किया है, रोली चंदन लगा के पुष्प चढ़ाए हैं और सभी भगवान को अब हम चंदन लगाएंगे, माता को हल्दी से, रोली से, सिंदूर से तिलक करेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी मंत्र को सिद्ध करना चाहते हैं ना, तो ये जो नौ दिन दस दिन है ना, इनमें बहुत ही जल्दी आपका मंत्र सिद्ध हो जाता है। तो फ्रेंड कहते हैं कि जो तांत्रिक लोग होते हैं ना, वो सिद्धियों को प्राप्त करने के लिए गुप्त रूप में माता की विशेष रूप से पूजा अनुष्ठान करते हैं, जिसमें कि उन्हें सफलता भी मिलती है। इसीलिए कहा जाता है कि इन नवरात्रों का महत्व बहुत ही ज़्यादा होता है और ऐसे ही व्यर्थ में आप इन नवरात्रों को ना जाने दें, क्योंकि इन नवरात्रों के बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं, तो इसलिए इसका महत्व ज़्यादा बढ़ जाता है। और थोड़ी सी ही पूजा से माता बहुत जल्दी प्रसन्न भी हो जाती हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने सभी को वस्त्र रूपी कलावा अर्पित कर दिया है। माता को हमने फूलों की माला पहनाई है। आपके पास फूल हो आप फूल चढ़ा सकते हैं, फूल भी ना हो अगर तो आप केवल अक्षत चढ़ा करके ही पूजन कर सकते हैं। और इसके साथ ही हमने माता को इत्र लगा दिया है। अब हम भोग लगाएंगे तो भोग में माता को लौंग, इलायची और बताशे का भोग हो सके तो आप ज़रूर लगाएं। माता का सबसे प्रिय भोग है ये। वैसे तो देखिए आप कोई भी मेवा मिठाई का भोग लगा सकते हैं, लेकिन लौंग, इलायची और बताशे का भोग आप ज़रूर लगाएं। इसके अलावा जो कटी हुई मिश्री आती है ना दाने वाली, इसका भोग भी माता को लगाया जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स हम माता को सुहाग सामग्री अर्पित करेंगे। तो यहाँ पे मैंने पांच चीज़ें ली हैं। आप ज़्यादा कुछ ना ले सकें तो बिंदी और सिंदूर माता को ज़रूर अर्पित करें। माता को सुहाग चढ़ाने से आपके सुहाग में वृद्धि होती है, सदा सर्वदा सुहागन रहने का आशीर्वाद मिलता है, पति पत्नी में प्रेम बनाता है। उसके बाद जो भी फल आपको मिल जाए आप उनका भोग लगाएं और एक पात्र में जल भर के पूजा में आपको ज़रूर रखना है। और फ्रेंड्स, gupt navratri में आप छोटा सा हवन कर सकते हैं, डेली भी कर सकते हैं या फिर एक शुरू में और एक लास्ट का जो नवरात्रि होता है उस दिन कर सकते हैं। और अगर ये ना कर सकें तो कम से कम माता की लौंग कपूर जला के इस तरह से आरती आप ज़रूर करें।
और gupt navratri में नौ दिनों तक दुर्गा सप्तशती का पाठ करने का नियम ले सकते हैं, या फिर दुर्गा कवच का पाठ अगर आप करेंगे तो इससे सदैव आपकी रक्षा होगी। और अगर इतना भी समय नहीं मिलता, आप बिजी रहते हैं, तो कम से कम दुर्गा चालीसा का पाठ का नियम आप ज़रूर लें। सुबह ना भी कर सके तो संध्या के समय आप ज़रूर कर लें। तो फ्रेंड्स, बाकी दिनों की अपेक्षा इन दिनों में किया गया पूजा पाठ का फल आपको सौ गुना होकर मिलता है, तो आप पूजा ज़रूर करें। और इसके अलावा किसी भी मंत्र को आप करने का नियम ले सकते हैं, ठीक है। लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के आप उपाय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, तीन बार जल फेर के हमने आचमनी करा दी है और कुछ दक्षिणा आप चाहे पहले दिन चढ़ा दें, चाहे आप रोज़ थोड़ी थोड़ी चढ़ाएं, लेकिन कुछ दक्षिणा माता को ज़रूर अर्पित करें। तो फ्रेंड्स, gupt navratri में आप जो भी पूजा पाठ का नियम ले रहे हैं उसे किसी के साथ शेयर नहीं करना है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आज की दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।